नमस्कार, उपभोक्ता संरक्षण कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम इस कार्यक्रम के ज़रिए हमारे जो उपभोक्ता वर्ग हैं, हम सब उपभोक्ता हैं, हम सबों के क्या, हमारी क्या, कैसे हम इस तहत काम करें जिससे हमारा ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो और किन बातों का ख्याल रखें जिससे हमारे उपभोक्ता के जो रूप में हमारे जो अधिकार हैं उनका इस्तेमाल हो सके। तो चलिए आज इस विषय पर हम बात करते हैं। एक ऐसा विषय है जो हमसे सीधे तौर पर हम उससे प्रभावित होते हैं और वो है साइबर क्राइम। आजकल जैसे जैसे साइबर जगत का बोलबाला बढ़ा है, हम सब कहीं ना कहीं ऑनलाइन तरीके से काम करने को तत्पर रहते हैं, शायद इसकी ज़रूरत भी है, लेकिन इस मामले में कहीं ना कहीं हमसे कुछ ऐसी गलतियां होती हैं या कुछ एक ऐसा गिरोह जो हमसे इसमें अपराध करता है और हम उसके शिकार होते हैं, विशेषकर आर्थिक रूप से। तो आज हम इसी विषय को लेकर बात करेंगे और हमारे साथ विशेषज्ञ हैं विश्व विजय श्रीवास्तव जी, जो एसबीआई के मुख्य प्रबंधक हैं। एसबीआई मतलब भारतीय स्टेट बैंक, और ये बैंक ऐसा बैंक है जो अपने ग्राहकों को लगातार इस मामले में बताता रहता है कि कैसे आप इससे बच सकते हैं। तो आज हम विश्व विजय श्रीवास्तव जी से, जो इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में हैं, उनसे समझेंगे। तो विश्व विजय जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका अ, हमारे दूरदर्शन की ओर से, आप और सभी हमारे दर्शकों की ओर से। आप से हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर साइबर क्राइम क्या है, किसको हम साइबर क्राइम कह सकते हैं।
नमस्कार, धन्यवाद दूरदर्शन पटना को कि हमने हमको इस ज्वलंत मुद्दा पर परिचर्चा के लिए आमंत्रण किया, इसके लिए मैं आभारी हूँ। जैसा कि आपके प्रश्न है कि साइबर क्राइम क्या है, साइबर क्राइम जो चीज़ है, जो हमारा जो भी डाटा है या जो मेरा निजी पासवर्ड है या कोई भी अकाउंट से संबंधित कोई भी मेरा जो मेरा निजी है, यदि किसी ट्रिक के द्वारा या कोई मैकेनिज़्म के द्वारा उसको हैक कर लिया जाता है, वो साइबर क्राइम हो गया। इस स्थिति में अभी क्या है कि जैसे जैसे हम डिजिटलाइज हुए हैं, हमारा सारा बैंकिंग जो बैंकिंग है तो डिजिटल प्लेटफॉर्म पर चला गया है। आज 85 से 86 परसेंट ट्रांजैक्शन जो है डिजिटली हो रहे हैं और इसमें यह जो है संभावना, जो भी हैकर्स हैं वो भी अपना संभावना तलाश के उसमें तरह तरह के नए इनोवेशन के अनुसार जो है और साइबर क्राइम का तरीका नया नया ढूंढ के आपका अकाउंट को हैक कर रहे हैं या फिर आपका ओटीपी लेकर उसको मिसयूटिलाइज करके आपके फंड को वो निकाल ले रहे हैं। तो साइबर क्राइम होता कैसे है?
जी।
साइबर क्राइम का मेक मेन पांच स्रोत है। पहला है एटीएम कार्ड, दूसरा है क्रेडिट कार्ड, तीसरा है मोबाइल बैंकिंग और इंटरनेट बैंकिंग, चौथा यूपीआई और पांचवा जो है क्लोनिंग ऑफ चेक्स है। ठीक है, तो एटीएम कार्ड जो है वो सबसे वनरेबल होता है। ये क्या होता है कि एटीएम में जब हम जाते हैं तो कभी-कभी एटीएम से पैसा नहीं निकलता है, तो अगल-बगल जो लोग रहते हैं उनसे हम लोग कहते हैं कि थोड़ा मेरा हेल्प कर दीजिए। उसमें क्या होता है कि आपका, आपका पिन शेयर्ड हो जाता है और पीछे खड़ा आदमी, अभी दो चार घटनाएँ घटी हैं जिसमें हम लोग तो डेली फेस कर रहे हैं, जो हम कस्टमर को जागरूक भी कर रहे हैं कि आप ऐसे पहले सबसे पहले एटीएम में जाइए तो देखिए कि एटीएम में गार्ड है कि नहीं, और गार्ड नहीं है तो कम से कम आप अकेले एटीएम ऑपरेट कीजिए, आपके पीछे कोई नहीं हो, ताकि आपका पिन सुरक्षित रह सके। अभी कुछ घटनाएँ घटी हैं जिसमें ऐसा हुआ है कि एटीएम में से पैसा नहीं निकला तो पीछे वाला आदमी, अगल बगल वाला आदमी बोलता है कि लाइए हम आपको हेल्प कर देते हैं, और वो क्या करता है वो एटीएम एक्सचेंज कर लेता है और आपके पुराना एटीएम देखे, चूँकि आपको पिन वो देख लिया है और एटीएम आपका मिल गया तो इमीडिएट ही वो पैसा निकाल लेता है और पैसा ट्रांसफ़र कर देता है।
हम्म।
तो सबसे पहले इंश्योर कीजिए कि जब भी आप एटीएम में जा रहे हैं उस एटीएम के पास कुछ नहीं है, कोई नहीं लगा हुआ है। अगर फोर्स है तो आप, आप अगर कोई गार्ड है और अकेले आप एटीएम ऑपरेट कीजिए, अगल बगल है तो गार्ड को बोलिए कि उसको हटाइए, दो चार आदमी का भीड़ लगा रहता है। आजकल फ्रॉडस्टर यही कर रहा है कि दो चार आदमी, दो, अपना दो चार आदमी खड़ा किए रहता है और जैसे एटीएम से पैसा निकालने कोई जाता है उसका कोई नहीं, नहीं होता है तो क्या करता है, उसका पिन मांगता है, उसके पास पुराना ATM card same, same variant का रहता है, वो उसे एक्सचेंज कर लेता है और आप जब घर आकर देखते हैं मेरा कार्ड नहीं है तब तक आप पैसा निकल गया रहता है। तो सबसे पहला काम है कि आप एटीएम जो है ऑपरेट अपने से कीजिए और पिन किसी को शेयर मत कीजिए।
जी।
पिन शेयर करना मैंने अपने अलमीरा का चाबी दे देना है कि लो भाई जाकर तुम पैसा निकाल लो।
निकाल, जी।
तो पिन जो है सबसे, पिन और ओटीपी, साइबर क्राइम का दो की है आपका पिन और ओटीपी, ये कभी भी किसी से शेयर मत कीजिए। और एटीएम जिसका है जो है वही ऑपरेट करे। कभी-कभी क्या होता है, देखा जाता है कि एटीएम किसी का है, अपने बच्चा को दे दिए, किसी को दे दिए, नतीजा क्या होता है उसका मिसयूटिलाइज होता है और उसके बाद लोग बैंक में आते हैं कि मेरा इतना पैसा निकल गया, हम नहीं जानते हैं। तो बाद में मालूम हुआ कि वो एटीएम वो ऑपरेट नहीं करते थे, किसी को दे दिए थे, वही ऑपरेट करते थे। इस स्थिति में जो है, इस स्थिति में हम यही सुझाव देंगे कि जिसका एटीएम है वही ऑपरेट करे, क्योंकि अगर आप कंप्लेन करते हैं और यह पाया जाता है कि आपका एटीएम आप नहीं ऑपरेट करते तो वो क्लेम जो है डिक्लाइन कर दिया जाता है।
हम्म, हम्म।
इसलिए पहला काम है कि एटीएम जो है आप अपने से ऑपरेट करें, पिन किसी के साथ शेयर नहीं करें और एटीएम रूम में जब भी जाएं तो अकेले ट्रांजैक्शन करें, वहाँ पे आप ही हो और कोई नहीं हो।
जी जी, ये, ये तो बात हुई एटीएम की कि एटीएम के उपयोग में हम बहुत सावधानी बरतें और जिससे हाँ।
जी।
कि कभी अपना पिन और एटीएम ऑपरेट करते समय हमारे आसपास कोई ना हो, खासकर जब हम बूथ पे जाते हैं तो वहाँ इस बात का ध्यान रखें। ये तो हुई बात एटीएम की, और हमको लगता है ज़्यादातर घटनाएं इसी को लेके होती है हमारी लापरवाही से।
इसी जी।
जो महत्वपूर्ण बात है वो मैं ये जानना चाहता हूँ आपसे कि अब इसके बाद हम क्रेडिट कार्ड की बात करते हैं, डेबिट कार्ड की बात करते हैं, तो उसको लेके क्या-क्या सावधानी हमें रखनी है ताकि हमारा फ्रॉड ना हो?
क्रेडिट कार्ड के बारे में अभी जो कुछ घटनाएँ घटी हैं वो आश्चर्यजनक है और काफ़ी जो है वो नए नए तकनीक अपनाया जा रहा है क्रेडिट कार्ड से हैक करने के लिए।
जी।
सबसे क्या होता है, क्रेडिट कार्ड से हम कोई भी परचेज करते हैं तो स्वैप मशीन दुकान में यूज होता है। कभी कभी क्या होता है कि दो स्वैप मशीन रखा जाता है, दो बार आपका कार्ड स्वैप कर लिया जाता है।
हम्म।
नतीजा क्या होता है, पैसा दो बार कट जाता है। फिर जब आप देखते हैं आके घर में या फिर बैंक में आते हैं तो देखते हैं कि नहीं तो मैं, मैंने परचेज वन टाइम किया था और स्वैप दो टाइम हो गया है। तो इससे बचने के लिए आप देखिए, पहले सबसे पहले देखिए जो स्वैप मशीन अगर जब यूज़ किया जाता है वो किसी बैंक का हो, वह किसी बैंक का स्वैप मशीन हो।
हम्म।
बहुत सारा छोटा छोटा मशीन रखा रहता है, सस्ता लोग मशीन रखा रहता है स्वैप मशीन, जिससे जो है वो उसका सिक्योरिटी फीचर उतना अच्छा नहीं रहता है और उससे डाटा आपका जो है वो शेयर होने का चांस रहता है। तो कभी भी आप जाइए तो स्वैप मशीन देखिए कि किसी बैंक का हो, उससे यूज़ कीजिए। अभी कुछ घटनाएं घटी हैं, क्रेडिट कार्ड में फ्रॉड की घटनाएं आई हैं, जिसमें क्या हुआ है कि उसको फ़ोन किया गया है कि आपका क्रेडिट कार्ड का लिमिट बढ़ाना है और उस पत, उसके पास डेटा रहता है उस, उस फ्रॉडस्टर के पास कि आपका यह नाम है, आपका इस बैंक, बैंक में अकाउंट है, आपका क्रेडिट कार्ड नंबर इतना है, ये चीज़ डाटा उसके पास अवेलेबल रहता है।
हम्म।
और वो फ़ोन करता है कि आपका इमीडिएट जो है केवाईसी नहीं करेंगे या फिर आपका लिमिट बढ़ाना है तो हम एक लिंक भेज रहे हैं, उस पर आप क्लिक कीजिए।
हम्म।
तो लिंक जैसे ही आप लिंक पर किसी भी लिंक पर क्लिक कीजिएगा अनऑथराइज लिंक पर, तो आपका आपका मोबाइल का कंट्रोल चला जाता है उसके पास और वो वो क्या करता है कि उससे पैसा निकालता है और आपसे ओटीपी मांगता है।
हम्म।
तो आप तो समझे हैं कि बैंक से फ़ोन आ रहा है, आप ओटीपी, अपना आधार, पैन सब कुछ शेयर कर देते हैं। नतीजा क्या होता है, इमीडिएट आपका पैसा जो है वो, वो साइफन हो जाता है और चला जाता है फ्रॉडस्टर के पास। तो इस स्थिति से बचने के लिए कभी भी आप कोई भी अपना गोपनीय दस्तावेज कभी भी व्हाट्सएप, यदि बैंक भी मांग रहा है अगर, तो व्हाट्सएप नहीं भेजिए, बैंक का ऑफिशियल मेल होता है उस पर मेल कर दीजिए, जिससे अनऑथराइज हाथ में जो है आपका डाटा नहीं पहुंच पाए। और ओटीपी पिन तो कभी शेयर कीजिए ही मत किसी को। ये सबसे सुरक्षित तरीका है किसी भी अगर साइबर क्राइम से बचने के लिए। ओटीपी पिन सुरक्षित नहीं शेयर नहीं करना है और कोई भी डेटा जो आप दे रहे हैं या कोई भी दस्तावेज दे रहे हैं वो मेल के थ्रू भेजिए, बैंक ऑफिशियल मेल पर भेजिए, किसी को व्हाट्सएप या मौखिक में नहीं बताइए।
जी, ये तो हुई बात क्रेडिट कार्ड और हम जैसा कि जानते हैं एटीएम ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, लेकिन आजकल हमको सुविधा है कि हम नेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग भी कर सकते हैं, तो इसमें हम क्या-क्या सावधानी रखें ताकि हम सुरक्षित रहें, ये ज़रा विस्तार से हम आपसे जानना चाहेंगे।
मोबाइल जो है आज का आपका बैंक है, चलता फिरता बैंक है। बहुत सारे मोबाइल ऐप्स जो है वो आए हुए हैं, जैसे हमारा स्टेट बैंक में योनो है और फोर पे फ़ोन है, बहुत सारा ऐप आए हुए हैं।
जी, जी।
इसका मतलब है कि आपका क्या, हम लोग इसके लिए चलाए थे, अभियान चलाए थे, कर लो बैंकिंग मुट्ठी में। तो मोबाइल जो है वो आपका आज का पोर्टेबल बैंक है। तो बैंक में और लॉकर में जिस तरह से आप अपना अपना पैसा सुरक्षित रखते हैं, लॉक एंड की में रखते हैं, मोबाइल को भी वैसे ही रखना है। सबसे पहला सुरक्षा क्या है मोबाइल बैंकिंग में कि अपना कीपैड लॉक रखें। कीपैड ओपन रहेगा तो हैकर्स कहीं से हैक कर लेगा। कीपैड हमेशा लॉक रखें, जब भी यूज नहीं हो कि कीपैड उसको कीपैड को लॉकिंग मोड में ही रखें। दूसरा क्या है कि कोई भी अनचाहा लिंक या कोई भी अनचाहा मैसेज जो है उस पर कोई भी लिंक, अगर बहुत सारा मैसेज के भीतर लिंक छिपा रहता है, उसको क्लिक करने से क्या होता है कि मोबाइल का कंट्रोल आपका चल जाता है वो जो हैकर के पास। जब मोबाइल का कंट्रोल चला गया हैकर के पास तो आप, आप कुछ नहीं भी कीजिएगा तो वो आपका सारा पैसा निकाल लेगा और आपको मालूम भी नहीं चलेगा। हो सकता है मैसेज भी उसी को आए। तो इसलिए सबसे पहला काम है कि मोबाइल को ऑलवेज लॉक रखिए, कोई भी अनऑथराइज लिंक को क्लिक नहीं कीजिए। जैसे बहुत सारा आता है, इस लिंक को क्लिक कीजिए, यह फ़ायदा है या फ़ायदा, कोई लिंक नहीं कीजिए। या कोई ऑफर जो आता है कि आपको इतना का छूट मिला, इतना सस्ता लोन दे रहे हैं, इतना, इतना कैशबैक दे रहे हैं, उसको बिना परखे जो है आप क्लिक नहीं कीजिए, अन्यथा खतरे में पड़ जाइएगा। यह बहुत ही आजकल हो रहा है, बहुत सारा ऐप डेवलप किया गया है जिसको आपको इंस्टॉल करके आपका मोबाइल को हैक किया जा रहा है। वो ऐप भी, ऐप जो है जो आप पहले देख लीजिए सुरक्षित है तभी अपने मोबाइल पर डाउनलोड करें। हाँ।
ए, एक और आप बात कर रहे थे यूपीआई के माध्यम से भी हम पैसे ट्रांसफर करते हैं, उसमें क्या किन किन बातों की सावधानी जरूरी है?
हाँ। हाँ, बहुत अच्छा आपका प्रश्न है। यूपीआई आज सबसे अधिक जो है वो पेमेंट का मोड, सबसे अधिक पेमेंट हम लोग कर रहे हैं यूपीआई के थ्रू, सबसे आसान पेमेंट तरीका है और यह सुरक्षित भी है, लेकिन थोड़ी सी सावधानी बरतनी होगी।
जी।
यूपीआई में एक चीज़ ध्यान देना होगा, कोई भी लिंक जो है, कोई भी ओटीपी आपको, आपको पैसा रिसीव करने के लिए नहीं आता है। अभी जितना ये फ्रॉड यूपीआई में हुआ है उसमें यही कहा गया है कि हमको, हम आपको इतना पैसा भेज रहे हैं, इस लिंक को क्लिक करके अपना आईडी पासवर्ड डालिए। एक चीज़ ध्यान रखिए, कोई भी लिंक जो है पैसा भेजने के लिए कोई लिंक की कोई लिंक की ज़रूरत नहीं है। आप पैसा भेज रहे हैं तो आपको प्राप्त करने के लिए कोई लिंक की ज़रूरत नहीं है, कोई ओटीपी पासवर्ड की ज़रूरत नहीं है। लिंक जब तब जैसे आप ओटीपी पासवर्ड करते हैं, मतलब उसके तरफ पेमेंट का लिंक आया हुआ है, जैसे आप कीजिएगा आपका खाता से पैसा निकल के चला जाएगा। इस स्थिति में सबसे बड़ी सावधानी यही है कि यूपीआई में कि अपना कोई भी ओटीपी और कोई भी लिंक पर जो है आप अपना ओटीपी और अपना पासवर्ड शेयर नहीं करें, अन्यथा आप खतरे में पड़ जाइएगा। और मोबाइल को ऑलवेज जो है सुरक्षित रखिए और जो भी आप स्कैन करते हैं एक बार अपना मैसेज चेक कर लीजिए कि आपका उतना पेमेंट नहीं, उतना ही पेमेंट हुआ है नहीं हुआ है। तो ये सबसे अधिक सुरक्षित है कि कोई भी इनकमिंग लिंक को जो है क्लिक नहीं करना है, जिसमें आपका जो है वो आईडी पासवर्ड का ज़रूरत पड़े, वो जैसे आप कीजिएगा आपका पैसा कट के चला जाएगा। आजकल यही हो रहा है।
जी विश्व विजय जी, आपने बहुत अच्छी बातें बताई। मुझे लगता है कि हर ये उपभोक्ता को ध्यान में रखने की ज़रूरत है, खासकर जिनका बैंक से लेन देन है, बैंकों में जिनके खाते हैं। और जैसा आप बता रहे हैं पचासी प्रतिशत आजकल लेन देन हम इसी सिस्टम से करते हैं जिसमें यूपीआई है, नेट बैंकिंग है। तो ये जो बैंकों के साथ जो कस्टमर का रिश्ता है, वो आप जागरूकता भी अभियान चलाते हैं, लगातार लोगों को अवेयर करते हैं कि आप इन इन बातों का ध्यान में रखें, लेकिन फिर भी इस तरह की घटनाएं हो रही हैं, यानी कि कहीं ना कहीं से एक संगठित गिरोह इसके लिए काम करता है। तो क्या ये गिरोह जो हैं वो राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय या फिर लोकल स्तर पे होते हैं, कैसे ये संचालित होते हैं और उनकी क्या-क्या चीज़ें होती हैं जो जो बैंक को, मुझे लगता है कि बैंक के ग्राहकों को जिससे बचने की ज़रूरत है, ये जरा सा हम विस्तार से आपसे समझना चाहेंगे।
ये बहुत अच्छा प्रश्न किया आपने कि यह जो है इसको हम लोग फिशिंग कहते हैं, टेक्निकली फिशिंग कहते हैं।
जी।
तो जैसे क्या करते हैं, तालाब में जो हम लोग बच्चे बंसी डालते रहते हैं मछली निकालने के लिए, तो फिशिंग जो भी है ये यह कहीं एक जगह का सीमित गिरोह नहीं है, ये पूरा नेशनल इंटरनेशनल गिरोह है।
जी जी। हाँ।
आप देखिएगा जो हम लोगों का दिखाया जाता है ट्रेनिंग प्रोग्राम में कि सबसे अधिक फिशिंग का प्रयास इंडिया में किया जाता है, विदेश से भी होता है और इंडिया में इंटरनल भी होता है। तो फिशिंग क्या है, वो तरह तरह का अपना इजाद करता रहता है, उसका एक पैटर्न नहीं होता, वो कभी चेंज करता रहता है। तो फिशिंग में कभी शुरू में जो पैटर्न देखा गया है कि आपको एक गाड़ी लॉटरी में पड़ गई है, आप जो है आपका छः लाख का गाड़ी है, उसका केवल टैक्स छः हज़ार रुपया इसमें डाल दीजिए अपने अकाउंट से। उसमें शुरू शुरुआती दौर में यही हुआ था। बाद में हुआ कि उसके बाद से जैसे ही आपने पैसा डाला आपका सारा पैसा खाली हो गया। दूसरा हुआ कि आपको जो है इतना का लॉटरी लगा हुआ है, आप उसका टैक्स अमाउंट पाँच परसेंट दस परसेंट हम हमको भेज दीजिए, आपको हम लॉटरी पेमेंट कर देते हैं। उसमें जो भी लोग क्लिक किया उनका पैसा चला गया। तो यह तरह तरह के प्रलोभन देते हैं, तरह तरह के धमकाते हैं। अब तो नया जो ट्रेंड आया है उसमें आपको थ्रेट किया जा रहा है कि आपका बिजली बिल कट जाएगा, जल्दी से इस पर जो क्लिक क्लिक कीजिए और अपना सब शेयर कीजिए, नहीं तो आपको रात को आपका बिजली बिल। अच्छे अच्छे लोगों का, मैंने हम क्या बताएं, एक डॉक्टर साहब हमारे रात को बारह बजे फ़ोन किए कि मेरा पैसा निकल रहा है, हम हमको फ़ोन आया था कि बिजली बिल कट जाएगा, जल्दी से लिंक पर क्लिक कीजिए और पेमेंट कीजिए, नहीं तो आपका सब बिजली अभी कट जाएगा। उसमें वो क्या है कि वो लिंक रहता है और जैसे ही लिंक पर क्लिक करके अपना आईडी पासवर्ड देते हैं और ओटीपी डालते हैं, सारा पैसा आपका जो है वो साइबर क्रिमिनल ले लेता है। तो यह जो है तरह तरह का नया नया इजाद आता है। जब भी आपको कोई किसी तरह कोई भी मैसेज आए कि आप, आप अपना लिंक से आप तुरंत जो है बैंक में संपर्क कीजिए और कहिए कि ठीक है हम बैंक में जाके मिल लेते हैं, हम उनको दे देंगे जो भी उनको यदि आईडी पासवर्ड की भी ज़रूरत है तो हम बैंक में ही जाके देंगे, हम आपको फ़ोन पर नहीं देंगे। तो सबसे अच्छा सुरक्षित उपाय, कोई भी अपना डॉक्यूमेंट, कोई भी निजी फ़ोन नंबर है, मोबाइल नंबर है, पैन नंबर है, किसी के साथ शेयर मत कीजिए। अगर आपको भेजना ही है तो आप जो है वो बैंक का ऑफिशियल ईमेल पर भेजिए, वो सुरक्षित रहेगा, नहीं तो कभी भी आप खतरा में पड़ सकते हैं। तो इस ये जो ये गिरोह जो है वो सक्रिय रहता है, हरदम सक्रिय रहता है, उनका आर एन डी चलते रहता है, कभी नया चीज़ लेके आएंगे, कभी नया चीज़ लेके आएंगे। अभी बहुत सारा इस तरह है, बिजली बिल का आया, फिर आया कि आप एक तो ये हुआ कि डॉक्टर के इसके बाद जो है बाहर नंबर लगा होता है लगा, लगाने के लिए, और उस पर लोग फ़ोन किया तो फिर बोला ठीक है आपका नंबर लग गया, आप इस पर आपका एक O T P O T P आपको गया होगा और पासवर्ड गया होगा, दे दिया, और आपका अपना पिन डाल दीजिए, आपका हम एडवांस बुकिंग करके डॉक्टर को बुक कर लेते हैं। वो, वो दिल्ली का, मैं पटना का ही आदमी था, दिल्ली में उनका फ्रॉड हुआ था इस तरह का। वो फिर हमको फ़ोन किए कि ऐसे ऐसे हो गया, फिर उनको प्रिकॉशनरी मेजर्स जो बताया क्या क्या कीजिए। तो तरह तरह का कोई एक फिक्स इनका ये नहीं रहता है कि तरीका नहीं रहता है कि साइबर क्राइम कैसे किया जाए। वो नए तरह से अपना जैसे आर एन डी चलते रहता है उनका भी नया नया तरीका ढूंढते हैं, नए नए अवसर तलाशते रहते हैं इसमें। लेकिन मूल मंत्र यही है कि अपना कोई भी निजी डाटा जो है और ओ टी पी पासवर्ड जो है आप एकदम सुरक्षित रखिए, एकदम आप सुरक्षित रहेंगे, अब एकदम बिंदास आप जो है आप इन, ये जो है डिजिटल बैंकिंग का आनंद उठाइए।
जी बिल्कुल ठीक कहा आपने, जैसे ठीक कह रहे हैं आपकी फिशिंग, जैसे मछली को हम पकड़ते हैं फंसाते हैं, उसी तरह से वो ग्राहकों को या लोगों को, उपभोक्ताओं को फंसाते हैं और तरह तरह का प्रलोभन देते हैं, जिसको हम कह सकते हैं चारा डालते हैं, ताकि आप उनके प्रलोभन में आ जाइए और फिर आप उनके शिकार हो जाइए। तो इससे बचने की ज़रूरत है। अगर हम आपसे ये जानना चाहेंगे विश्व विजय जी कि अगर इस तरह की घटनाएं हो जाती हैं तो हमको तुरंत क्या करना चाहिए? रोना चाहिए, माथा पीटना चाहिए या फिर कहीं कंप्लेन करना चाहिए? कंप्लेन करना चाहिए तो कहाँ जाके हम कंप्लेन करें ताकि सही जगह पे तुरंत कार्रवाई हो और हमारा जो नुकसान है वो ना हो या कम से कम हो?
वाह, बहुत ही अच्छा प्रश्न है आपका। सबसे माने ज्वलंत प्रश्न यही है कि ठीक है, मान लीजिए हम गलती से दे भी दिए, अगर कोई अपना शेयर कर दिए और मेरा हैक हो गया, मेरा अकाउंट हैक हो गया, तो हम क्या करें?
जी।
उस समय एकदम पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। सब भारत सरकार और बैंक के तरफ से, आरबीआई के तरफ से सारी व्यवस्था की गई है कि आपका मिनिमम डैमेज हो। उसमें इमीडिएट सबसे पहले क्या है कि जहाँ से यदि एटीएम से आपका फ्रॉड होता है तो एटीएम को ब्लॉक कराया जाए। अगर आईएनबी को से फ्रॉड होता है तो आईएनबी को ब्लॉक किया जाए, यूपीआई से किया जाए तो यूपीआई मैंने उसको इमीडिएट ब्लॉक करने से क्या होगा कि आपका फर्दर डैमेज नहीं होगा।
नहीं होगा जी।
और ठीक, तो उससे क्या होता है, सबसे सरल, सबसे अच्छा जो तरीका है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है, एक जैसे हम लोगों को महिला के लिए और पुलिस के लिए टोल फ्री नंबर है 112 नंबर है, उसी तरह आपको फ्रॉड प्रिवेंशन अगर हो गया तो 1930 इसको प्लीज़ नोट कर लिया जाए 1930 three zero यह साइबर क्राइम कंट्रोल का नंबर है।
जी जी। One nine three zero जी।
तो उन्नीस तीस जैसे ही उन्नीस तीस पर आप कॉल कीजिएगा तो आपका जो भी है वो, वो फंड फर्दर ब्लॉक हो जाएगा और जो भी ट्रांस ट्रांज आपका जो रास्ते में जो पैसा हुआ कहीं जा रहा है उसको ब्लॉक कर दिया जाता है।
उन्नीस तीस। जी। जी।
और सबसे अच्छा जो है बैंक का सभी बैंकों के अपने पास अपना कॉल सेंटर है कॉल नंबर है स्टेट बैंक का भी है। जैसे हमारा जो है नया दो नंबर इस ईजाद किया गया है अभी शुरू किया गया है तीन महीना पहले से one eight double zero one two three four.
फिर से दोहरा दें एक नंबर एक बार।
हाँ स्टेट बैंक का कोई भी अगर नया मेरा कॉल सेंटर कॉल सेंटर का नंबर है one eight double zero one two three four और one eight zero zero two one zero zero.
जी। जी।
इसको हम लोग ने हाल ही में छः महीना पहले इसको हमने लोग लॉन्च किया है और ये काफ़ी सफल है सब तरह के आपको बैंकिंग सपोर्ट के लिए।
जी।
और सबसे तरीका आसान क्या है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक साइट है H T T P S slash colon double forward slash cyber crime dot government dot in.
जी। एक बार फिर से दोहरा दें विश्वविजय जी।
इसका एक साइट आप लोग नोट कर लें। ये यह जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का साइट है H T T P S colon दो दो forward slash cyber crime dot government dot in. इस पर जैसे ही आप कंप्लेन, ये ऑटोमेटिक है, इसमें कोई मैनुअल इंटरवेंशन नहीं होता। जैसे ही आप ऑनलाइन कंप्लेन दर्ज कीजिएगा आपको आपको एक टिकट नंबर मिल जाएगा।
जी।
और इसमें क्या होता है कि मैंने ऑटोमेटेड सब चीज़ है। जैसे क्या होता है कि फ्रॉडस्टर जो फ्रॉड करता है वो कभी-कभी क्या करता है कि वह वह अमेज़न और फ्लिपकार्ट या आईपीएल इस सब में पैसा भेजता है। तो अमेज़न फ्लिपकार्ट क्या करता है कि 48 आवर्स तक जो है वेट करता है आपके ट्रांजैक्शन का। अगर 48 आवर्स के पहले आपने कंप्लेन लॉन्च कर दिया तो वह जो है पैसा ब्लॉक हो जाता है और बहुत अधिक चांस है कि वो पैसा आपको वापस मिल जाए जो फ्रॉड हो चुका है।
जी।
तो बहुत सारे केस में पैसा मिला भी, हमने देखा है जो टाइमली अपना रिस्पॉन्ड किए तो पैसा आप, आपको मिला भी है। तो इसको सबसे पहले जो है आप इस साइबर क्राइम का जो साइट है उस पर जाके कॉल लॉक कर दें और अपना टिकट नंबर ले लें और उनके संपर्क में उसके बाद अगले दिन बैंक पहुंच जाए।
जी।
अगर रात में, अगर दिन में होता है कोई फ्रॉड तो तुरंत बैंक पहुंच जाए अपना। बैंक पहुंच के अपना जो भी इनएक्टिव, अगर इनएक्टिव नहीं हुआ है आपका कार्ड, आपका आपका क्रेडिट कार्ड या इंटरनेट बैंकिंग यूपीआई, उसको इनएक्टिव करवा लें। और उससे क्या होगा कि आपका, और उसके बाद इमीडिएट बैंक का जो प्रक्रिया है, एसओपी है, उसके अनुसार आप जाके वहाँ पर डॉक्यूमेंट सबमिट करें। बैंक जो है फर्दर जो है वो उसको प्रोसीड करती है और अगर कहीं पैसा आपका मिल सकता है तो उसको लौटा लौटा लेती है। यह बहुत अच्छी बात है। और सबसे क्या है कि अगर आपकी कोई गलती नहीं है, हम दो चीज़ें अब दर्शकों के साथ शेयर करना चाहें कि दो जगह क्रेडिट कार्ड और बैंक का जो भी पैसा अगर आपकी कोई गलती नहीं है तो पैसा इंश्योर्ड होता है।
जी।
तो आप जो अगर आपकी बिना गलती के आपने सब चीज़ सुरक्षित रखा है, उसके बाद भी फ्रॉड हो गया तो उसका अमाउंट रिस्टोर होता है।
जी।
तो इसका जो है यह इसलिए आप एकदम निश्चिंत रहें और अच्छा से थोड़ा सा सावधानी बरतते हुए डिजिटल पेमेंट का इंजॉय, डिजिटल जो बैंकिंग है उसको इंजॉय कीजिए। काफ़ी अच्छा है, थोड़ा सा सावधानी बरतिए, कुछ नहीं होगा, एकदम सुरक्षित रहिएगा। और जहाँ भी दिक्कत हो तुरंत शाखा में संपर्क कीजिए और शाखा में अपना अपना जो रिलेशन है उसको बनाए रखिए। कहीं कोई परेशानी नहीं होगी, कोई साइबर क्राइम आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता है।
जी विश्व जी, ये तो बहुत अच्छी सारी बातें आपने कही, लेकिन चूंकि समय कम है, कम शब्दों में अगर हम अपने लोगों को, अपने मित्रों को, अपने भाइयों को, अपनी बहनों को, सबको अगर सचेत करना चाहें कि बैंकिंग सेवा के समय आपके साथ फ्रॉड ना हो, इसके लिए क्या आप उन्हें संदेश देना चाहेंगे?
धन्यवाद, बहुत अच्छा प्रश्न है आपका। हम जैसे हम पुराने ज़माने में अपने घरों में ताला चाबी लगा के रखते थे, तो आज आपका ताला चाबी आपका ओटीपी और पिन है, तो इसको किसी के साथ शेयर नहीं करें। और कोई भी अपना डॉक्यूमेंट, निजी डॉक्यूमेंट जो है, जैसे आपका आधार कार्ड है, पैन कार्ड है, या कोई भी डॉक्यूमेंट जो है वो किसी को नहीं दें, सीधे बैंक में आकर दें या बैंक ऑफिशियल मेल पर शेयर करें। किसी को शेयर कीजिएगा आपको खतरा बढ़ जाएगा, और शेयर नहीं कीजिएगा तो कोई साइबर क्राइम कुछ भी कोई आपका बिगाड़ नहीं सकता है। और सुरक्षित होकर बैंकिंग कीजिए, कोई खतरा नहीं है और बैंक हमेशा और सरकार हमेशा आप लोगों के साथ है, कोई परेशानी नहीं होगी। इंजॉय कीजिए डिजिटल बैंकिंग को, मैं तो यही संदेश देना चाहूँगा।
जी जी। तो जैसा कि हमने देखा, विश्व विजय जी ने जैसा बताया कि यदि हम थोड़ा जागरूक रहें और कुछ सावधानियां बरतें तो हम ये जो डिजिटल लेन देन के दौरान जो फ्रॉड होते हैं, जो क्राइम होते हैं, उससे हम बच सकते हैं, यानी सुरक्षित रह सकते हैं। इसके लिए करना हमें यह है कि हम, जैसा विश्व विजय जी बता रहे हैं, और हमें ध्यान रखना चाहिए, आरबीआई भी इस बारे में लगातार हम लोगों को जागरूक करते रहता है कि आप अपने एटीएम कार्ड, इस तरह के किसी भी कार्ड को बहुत सुरक्षित रखें और उसके एटीएम और उसके जो कार्ड हैं उसमें जो पिन आते हैं, उसके जो ओटीपी आते हैं जब आप ऑपरेट करते हैं, तो उसको किसी के साथ शेयर ना करें। किसी भी प्रकार के कोई मेल आते हैं बैंक के तरफ से या कहा जाता है कि हम इस लिंक को भेज रहे हैं, आप इसको शेयर करिए, हम इस तरफ से बोल रहे हैं, बिजली विभाग से बोल रहे हैं या बाकी जगहों से बोल रहे हैं, केवाईसी करानी है, तो इस पर भी हमें सावधानी बरतनी है। हम ऐसी कोई भी हरकत ना करें जो हमारे लिए मुसीबत का कारण बने। अगर ऐसी कोई बात होती है तो हमें बैंक में जाकर सीधे संपर्क करना चाहिए और फिर उनके साथ जितने डॉक्यूमेंट्स हैं उनके आदान प्रदान, लेन देन करना चाहिए। किसी को इस तरह से व्हाट्सएप पर या किसी को यूं ही मेल पर नहीं भेजना है, ऑफिशियल मेल है उस पर ही भेजे अगर जरूरत पड़े तो। तो ये बात हम अगर ध्यान रखते हैं तो निश्चित तौर पर हम सुरक्षित रहेंगे। और जैसा कि विश्व विजय जी कह रहे हैं कि जैसे पहले हम लॉकर के ताला चाबी को सुरक्षित रखते थे, उसी तरह से एटीएम और उसके ओटीपी और पिन को रखें।
तो विश्व विजय जी, बहुत अच्छी जानकारी आपने दी और मुझे लगता है कि हर जो हमारे दर्शक हैं वो बहुत गौर से सुन रहे होंगे आपकी बात को। और इसी कारण से क्योंकि ज़्यादातर इलाकों में अब ग्रामीण इलाकों में या शहरी इलाकों में हर जगह ऐसी शिकायतें मिल रही हैं और उससे बचने के लिए हमें इन बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है, जो महत्वपूर्ण बातें आपने कही। तो चलते चलते अब चूंकि समय नहीं है, हम अपने सभी दर्शकों की ओर से आपका धन्यवाद करना चाहते हैं और दूरदर्शन की ओर से भी धन्यवाद करना चाहते हैं। और अंत में आप हम चाहेंगे कि अपने दर्शकों को ये कह दें कि भाई अगर बैंकिंग लेन देन करनी है, सुरक्षित रहनी है तो थोड़ी सावधानी बरतिए, नहीं तो फिर शिकार होंगे। और अगर शिकार होते हैं तब भी घबराने की बात नहीं है, आप सीधे कंप्लेन करिए, आपका नुकसान कम होगा।
इसके लिए मैं आप सबको बहुत, दूरदर्शन को बहुत धन्यवाद देता हूँ कि इस महत्वपूर्ण मुद्दा पर बोलने के लिए हमको बुलाया गया। मैं अपने दर्शकों से यही कहना चाहूँगा कि अपना जो भी निजी निजी और गोपनीय दस्तावेज और पिन है वो सुरक्षित रखें और कोई खतरा नहीं है, और खतरा हो जाता है तो बैंक और सरकार आपके साथ है, इमीडिएट सूचना कीजिए और उसका रिमेडी मिलता है और आप डिजिटल बैंकिंग को एंजॉय कीजिए।
जी धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो Upbhokta Sanrakhshan कार्यक्रम में आज बस इतना ही। आज हमने क्राइम, जो साइबर क्राइम है उसको लेकर बात की और हमारे साथ विश्व विजय श्रीवास्तव जी जो एसबीआई के मुख्य प्रबंधक हैं मौजूद थे। तो मुझे लगता है कि आपने इन बातों का ध्यान रखा होगा, ध्यान रखेंगे ताकि हम बैंकिंग लेन देन में अपने आप को ज़्यादा से ज़्यादा सुरक्षित रख सकें। धन्यवाद।